अभी तक हम स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन ऐप में एंगुलर विद स्प्रिंग बूट में हम ये जाना था कि कैसे हम नेव बार को क्रिएट किए थे इससे प्रीवियस वीडियो में, और उस नेव बार के अंदर हमने राउटिंग को भी ऐड किया था, जिससे उसका मैं ओवरव्यू दिखाता उस वीडियो हमने देखा था कैसे स्टूडेंट का हमने नेव बार क्रिएट किया था, देन उसके बाद हम वहाँ से नेव बार में राउटिंग को भी ऐड किया। तो अभी हमारा ओवरऑल कुछ कोडिंग इस तरीके से, तो ये हमारा ये नेव बार हम वहाँ पर प्रीवियस वीडियो में क्रिएट किए थे, और यहाँ पर व्यू ऑल पर क्लिक करें तो स्टूडेंट लिस्ट पे जाना चाहिए, रजिस्टर पर क्लिक तो स्टूडेंट ऐड पे जाना चाहिए। इन सारे को भी हमको कोडिंग करना है। तो हम पहले क्या चाहते हैं कि यहाँ पर व्यू ऑल पे क्लिक करें तो जितने भी हमारे स्टूडेंट रजिस्टर उन सारे का रिकॉर्ड यहाँ पे डिस्प्ले हो जाना चाहिए। इसके लिए सबसे पहले बैकएंड में हम कोडिंग करेंगे कि जितने भी हमारे स्टूडेंट रजिस्टर है वो सारे को डाटा फेच करेंगे। तो इसके लिए अपने को बैकएंड में कोडिंग लिखना पड़ेगा। तो चलिए सबसे पहले इसकी बैकएंड वाली कोडिंग करते हैं, इसकी फ्रंट एंड वाली कोडिंग करेंगे। ओके, तो इसके लिए सबसे पहले क्या काम करना पड़ेगा अपने को, सबसे पहले एक स्टूडेंट के रजिस्ट्रेशन में ऐप में हमारा ये यहाँ पे आना पड़ेगा। देन इसके अंदर हम जो स्टूडेंट सर्विस क्लास क्रिएट किए थे यहाँ पर आएंगे, और यहाँ पे आने के बाद हम क्या काम करेंगे, एक पर्टिकुलर हम यहाँ पे सर्विस सबसे पहले लिखेंगे। ओके, तो सर्विस के अंदर एक क्लास लिखते हैं जिसके अंदर हमारा क्या रहेगा उसको हम यहाँ पे लिखते हैं। तो सबसे हमारा वो रहेगा मेथड हमारा रहेगा बेसिकली, उसका हम नाम यहाँ पर देते हैं। तो पब्लिक, तो सबसे पहले इसको हम एज ए पब्लिक यहाँ पे रखेंगे, तो पब्लिक होगा। देन यहाँ पर अपने को लिस्ट ऑफ लेना, स्टूडेंट लेना है कि जितने भी स्टूडेंट सेव हुआ उस सारे को सारे स्टूडेंट को फेच करना है। तो यहाँ पर यूज करेंगे लिस्ट ऑफ स्टूडेंट। ओके, को हम वेट करते हैं यहाँ पर फेच होने के लिए। तो ये जावा डॉट यूटिल से आना चाहिए लिस्ट, और इसके अंदर जो हम पास करेंगे एज हम स्टूडेंट को पास कर देंगे, और यहाँ पर लिखेंगे गेट ऑल स्टूडेंट को हम सिंपली यहाँ पे यूज कर लेंगे। ओके, तो ये ऑल पूरे स्टूडेंट को सिंपली यहाँ से अपने को रिटर्न करके दे देगा। ये हमने मेथड यहाँ पर दिया। देन इसके इंप्लीमेंटिंग क्लास जो वहाँ पर इसको मेथड को ओवरराइड करना अपने को पड़ेगा। ओके, तो यहाँ पर हम जाएंगे स्टूडेंट सर्विस इम्पल के अंदर आएंगे और उस मेथड को हम सबसे पहले इम्पल करेंगे। यहाँ पर देखिए एक्सेप्शन भी थ्रो करने लगा क्योंकि इस क्लास को इंप्लीमेंट करते जितने भी मेथड है इसको यहाँ पर ओवरराइड करना मस्ट कंपलसरी है। ओके, ये ओवरराइडिंग का कॉन्सेप्ट है। तो यहाँ पर चलते हैं और उसको यहाँ से सबसे पहले ओवरराइड करते हैं। हम क्या काम करते हैं, इस पूरे कोड को भी मिनिमाइज करते हैं जिसको होल स्क्रीन पर अपने को पूरा कोड दिखाई दे दे। ओके, तो यहाँ से इसको हम भी मिनिमाइज कर लिए। देन इसके आते हैं मेथड को ओवरराइड करते हैं। ओके, सर्वर को अभी के लिए हम स्टॉप करते हैं, बार बार ये रिलोड होता रहे क्योंकि हमने डेव टूल को भी ऐड कर दिया था, इसीलिए कि जो भी हम चेंजेस करें वो ऑटोमेटिक रिलोड ले ले, तो इसलिए हम सर्वर को स्टॉप कर देते हैं। देन लास्ट में हम सर्वर को स्टार्ट करेंगे। ओके, इसको थोड़ा सा नीचे करते हैं। देन आते हैं इस पर्टिकुलर जो हमने अभी मेथड लिखा था उसको ओवरराइड करते हैं। तो यहाँ पर जो एक्सेप्शन थ्रो हो रहा है इस पर हम सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पर देखिए आ रहा है एड अनइम्प्लीमेंटेड मेथड, तो इस पर हम सिंपली क्लिक कर दिए, यहाँ से वो मेथड को ओवरराइड कर देगा, ये मेथड हमारा ओवर लगेगा। यहाँ पर अपने को एक्चुअल कोडिंग लिखना है, तो इसके लिए सिंपली क्या काम करेंगे, इसके लिए जेपीआरएटीएस प्रीडिफाइंड मेथड है तो उस मेथड को हम यहाँ से हेल्प करेंगे। तो उस मेथड हमारा क्या है, उस मेथड की हम हेल्प लेंगे। तो यहाँ पर यूज करेंगे स्टूडेंट रिपोजिटरी और यहाँ पर यूज कर लेंगे मेथड एक फाइंड ऑल। फाइंड ऑल क्या करता है, return all instance of the type, इस जितनी भी उसके इंस्टांस रजिस्टर रहेगा उस सारे सारे स्टूडेंट को फेच करके सिंपली रिटर्न कर देगा। तो रिटर्न करेगा लिस्ट ऑफ स्टूडेंट, यही को अपने को रिटर्न करा रहे हैं, यहाँ से अपने को लिस्ट ऑफ स्टूडेंट हो गया।